Welcome to my channel. इसके पहले भी मैंने और दो वीडियो Grammar के ऊपर और एक वीडियो लैंग्वेज एंड ग्रामर्स के ऊपर बनाया है, तो वो अगर आप लोग ने नहीं देखा, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से देख लीजिएगा ताकि आप लोग को ये वीडियो समझने में थोड़ा आसानी हो। आज हमारा जो वीडियो है ये Kinds of Pronouns के ऊपर है, मतलब प्रोनाउन कितने प्रकार है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो पहले वीडियो में हमने Pronouns के बारे में ब्रीफ में रीडिंग किया था। प्रोनाउन क्या है? Pronoun is a word used in place of noun और नाउन फ्रेज। नाउन के जगह पे हम जो वर्ड यूज करते हैं उसको प्रोनाउन बोलते हैं, नाउन या नाउन फ्रेज के जगह पे। इसको हम क्यों यूज करते हैं? इसको यूज करने का वजह है ताकि हम कोई जो रिपीटिशन है, कोई चीज बार बार बोलने के जगह पे उसको हम दूसरा एक वर्ड से रिप्लेस करते हैं ताकि ये सुनने में थोड़ा अच्छा सुनाई दे। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ देखिए, Rahul is a student. Suppose ये हम एक एग्जाम्पल लिया है, Rahul is a student, Rahul goes to school by car, Rahul father drops Rahul every day. अगर ऐसे हम बोलेंगे तो सुनने में ये अच्छा नहीं लगेगा। अगर इसके जगह पे हम बोले Rahul is a student, he goes to school by car, his father drops him every day, तो ये सुनने में थोड़ा अच्छा भी लगेगा और ये थोड़ा शॉर्ट भी होगा। तो यहाँ जो ही, हीज, हिम हमने राहुल के जगह पे इस्तेमाल किया, इसको बोलते हैं प्रोनाउन। कुछ एग्जांपल्स मैंने यहाँ दिया है, I, me, we, us, you, he, all these, the all these words written in red colour are pronouns. चलिए अब देखते हैं Pronouns कितने प्रकार के हैं, Kinds of Pronouns. तो मेनली Pronouns 10 प्रकार के हैं। Personal pronoun, possessive pronoun, demonstrative pronoun, interrogative pronoun, relative pronoun, reflexive pronoun, emphatic pronoun, reciprocal pronoun, indefinite pronoun and distributive pronoun. इसके अलावा भी दो एक काइंड्स आपको मिलेंगे। दैट्स, अगर आप इतना भी सीख लेंगे that is more than enough for you. चलिए अभी हम हर एक प्रोनाउन को detail में देखते हैं। पर्सनल प्रोनाउन, पर्सनल प्रोनाउन हम किस लिए इस्तेमाल करते हैं? ये स्पेसिफिक इंडिविजुअल या इंडिविजुअल्स के लिए। और इसमें एक चीज आपको ध्यान रखना है, जो पर्सनल प्रोनाउन है ये हम आदमी को समझाने के लिए, for human beings. Okay, personal pronoun जो है इसको हम कुछ कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं, इसके number wise then person wise. Okay, gender wise भी कुछ डिफरेंसेस हैं। जैसे फर्स्ट पर्सन में, अच्छा पर्सन क्या है इसके बारे में हम जब नए वीडियो बनाएँगे तब हम detail में डिस्कस करेंगे persons and genders and numbers भी। नंबर्स तो यूजुअली आप लोगों को पता है, एक होने से सिंगुलर, एक से ज़्यादा होने से प्लूरल। ओके, तो यहाँ क्या है, फर्स्ट पर्सन सिंगुलर नंबर अगर हमें कोई प्रोनाउन यूज करना है सब्जेक्ट के हिसाब से तो आई होगा, ऑब्जेक्ट में मी होगा, प्लूरल में वी होगा, देन ऑब्जेक्ट में आस होगा। सिमिलरली सेकेंड पर्सन में यू, सभी में यू होते हैं। थर्ड पर्सन में अगर मेल है, मस्कुलिन है, ही होगा, ऑब्जेक्ट में हिम होगा, फेमिनाइन है शी होगा, ऑब्जेक्ट में हर होगा एंड प्लूरल्स में दे एंड देम होगा। चलिए इसको थोड़ा कुछ सेंटेंसेस में देख लेते हैं। जैसे I am a student, we live in Delhi, I shall help you, he या तो she sings nicely, they are playing. ये जो सेंटेंसेस है इसमें जो वर्ड्स हमने रेड कलर में लिखा है वो सब Pronouns है। इसके जगह पे हम कोई भी नाम डाल सकते हैं, जैसे वी, वी के जगह पे कोई भी हो सकता है, मैं और मेरे साथ बहुत सारे लोगों का नाम लगा सकते हैं, प्लूरल में है। तो ये है पर्सनल Pronouns. नेक्स्ट है पोसेसिव प्रोनाउन। पोसेशन, पोसेसिव से क्या पता चलता है? पोसेशन, कुछ चीज होना, हमारे पास होने को पोसेशन बोलते हैं। सो पोसेसिव Pronouns भी आपको दो कैटेगरी में बांट सकते हैं। फर्स्ट कैटेगरी में my, our, your, your, his, लड़का होने से, हार लड़की होने से, मतलब फीमेल होने से, एंड इट्स होगा अगर कॉमन नाउन है, हमें उसको उसके बारे में मेल फीमेल पता नहीं है। इसके बाद अगर ये न्यूट्रल नॉन लिविंग थिंग्स है या एनिमल्स के लिए हम इट्स यूज करते हैं एंड प्लूरल में हम देयर यूज करते हैं। ये जो कैटेगरी है, इस कैटेगरी को हम पोसेसिव एडजेक्टिव के हिसाब से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके पोसेसिव एडजेक्टिव्स के हिसाब से कैसे इस्तेमाल करते हैं इसके बारे में हम जब एडजेक्टिव्स के वीडियो बनाएँगे उस समय detail में डिस्कस करेंगे। चलिए नेक्स्ट कैटेगरी है उसी पोसेसिव प्रोनाउन में है माइन, फर्स्ट पर्सन में ours, yours, yours, his, hers, its and theirs. Okay, तो फर्स्ट कैटेगरी सेकंड कैटेगरी में क्या डिफरेंस है? पहला डिफरेंस तो ये है, फर्स्ट कैटेगरी जो है इसको हम क्या है पोसेसिव एडजेक्टिव्स के हिसाब से भी इस्तेमाल कर सकते हैं एंड सेकेंड कैटेगरी क्या है, ये एडजेक्टिव्स के हिसाब से इस्तेमाल नहीं होते हैं, सिर्फ पोसेसिव प्रोनाउन के हिसाब से इस्तेमाल होता है। और इसका जो प्लेसेस इन सेंटेंस भी डिफरेंसेस है। जैसे फर्स्ट कैटेगरी जैसे माई है, माई को हम नाउन के पहले इस्तेमाल करते हैं एंड सेकेंड कैटेगरी जो पोसेसिव Pronouns है इसको हम नाउन के बाद में यूज करते हैं। जैसे this is my pen, this pen is mine.
Next, demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun क्या करते हैं? It takes place of noun और noun phrase that has already been mentioned और is clear through context. जब हम किसी चीज को कॉन्टेक्स्ट के द्वारा क्लियर हो जाता है कि वो किसको समझा रहा है, उसी समय हम इस कैटेगरी डेमोन्स्ट्रेटिव Pronouns यूज करते हैं। अगर पास में एक है तो हम दिस यूज करेंगे, एक से ज्यादा है तो हम दीज यूज करेंगे, और दूर में एक है तो दैट यूज करेंगे, और एक से ज्यादा है तो हम दोज यूज करेंगे। For example, how are the apples, ये जो एप्पल्स वो कैसे हैं, तो उसके जगह पे नेक्स्ट सेंटेंस में द एप्पल्स आर बेस्ट नहीं बोलते हैं, इसके जगह पे हम क्या लगा सकते हैं, these are the best. Okay, तो इसमें क्या है, हमें कॉन्टेक्स्ट से पता चलता है दीज का मतलब क्या है, या कभी हो सकता है कॉन्टेक्स्ट से पता चले, कभी हो सकता है हमें कुछ डायग्राम से, ड्राइंग से, वहां से भी पता चले। नेक्स्ट कैटेगरी जो है इंटरोगेटिव प्रोनाउन। ओके, इंटरोगेटिव प्रोनाउन आपको इस, अ, मतलब नाम से ही पता चल रहा है, इंटरोगेटिव का मतलब होता है प्रश्नबोधक, क्वेश्चन, जहाँ क्वेश्चन है, जो वर्ड्स हम क्वेश्चन के हिसाब से यूज करते हैं और जिसके जगह पे हम कोई नाउन, अ, यूज कर सकते थे लेकिन नाउन के बदले में यूज करते हैं, that is called interrogative pronoun. अच्छा, इंटरोगेटिव प्रोनाउन में भी, अ, मेनली जो इंटरोगेटिव Pronouns है चार है, वो है who, what, which and whose, and there are some more pronoun जिसके, अ, लास्ट में हम ईवर लगा करके यूज करते हैं। This, these are usually use to emphasize the meaning, जैसे हुएवर, व्हाटएवर, व्हिचएवर। एंड इसको तो, अ, ये Pronouns हम कहाँ यूज करते हैं, as, as from the name we know we use them in, uh, questions. For example, who wants the book, ये बुक किसको चाहिए। What is your name, which movie do you want to watch, and whose jacket is this. Okay, यहाँ हर जगह हु के जगह पे यहाँ रवि लगा सकते हैं, व्हाट के जगह पे यहाँ रवि लगा सकते हैं, जस्ट इन एग्जांपल, या विच के जगह पे हम हैरी पॉटर लगा सकते हैं, एंड हुज के जगह पे हम जॉन लगा सकते हैं। That means in, in place of these nouns these words are used. So these words are pronouns, and as these pronouns, uh, help us to ask questions, so they are called interrogative pronouns. Next है relative pronoun. Relative pronoun क्या करते हैं? They introduce additional information about something mentioned in the sentence. जो सेंटेंस है उसमें कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। इस प्रोनाउन का कुछ एग्जांपल्स है that, what, which, who, whom. For example यहाँ देखिए, the boy who is sitting there is my brother. Okay, वो जो लड़का है वो मेरा भैया है या भाई है। कौन लड़का? Who is sitting there, जो वहां बैठा हुआ है। तो जो वहां बैठा हुआ है, this is something extra information, है ना। इस सेंटेंस में वो मेरा भैया है, लेकिन कौन भाई, कौन मेरा भैया है जो वहां बैठा हुआ है। The tiger that kill the goat is captured, है ना। वो टाइगर को पकड़ा गया है। कौन सा टाइगर? जो जिसने बकरी को मारा था, है ना, बकरी या बकरा को मारा था। So this pronouns help us to provide some extra information, additional information. So these are called relative pronouns. And relative pronoun में एक चीज आपको याद रखना है, who usually लोगों को समझाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, which and that animals और थिंग्स को समझाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन यूजुअली क्या है? रिफ्लेक्सिव जो हमारा जो पॉसेसिव Pronouns थे उसके लास्ट में हम सेल्फ सिंगुलर के लिए यूज करते हैं एंड सेल्फ प्लूरल के लिए यूज करते हैं। या कुछ एग्जांपल्स है। फर्स्ट पर्सन में हम यूज करते हैं माई सेल्फ एंड प्लूरल में our self, your self, your self, himself लड़कों के लिए या मेल के लिए, हर सेल्फ औरत के लिए या फीमेल के लिए, itself non living things common gender या तो एनिमल्स के लिए यूज करते हैं, एंड देमसेल्व्स प्लूरल है थर्ड पर्सन का। Okay, for example take care of yourselves. Okay, आप अपने आप को केयर करना चाहिए, केयर कीजिए, है ना। इसमें एक चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है, रिफ्लेक्सिव जो प्रोनाउन है उसमें जो सब्जेक्ट एंड ऑब्जेक्ट दोनों, अ, अ, सेंटेंस का वो दोनों सेम पर्सन या सेम चीज को समझाते हैं। जैसे take care of yourself, okay, यहाँ एक सब्जेक्ट है, ये मतलब, अ, हिडन है, हिडन सब्जेक्ट you भी हो सकते हैं, है ना। You take care of yourself, so यहाँ you and yourself same person है। उसी तरह से आई कंसोल्ड माई सेल्फ, आई और माई सेल्फ दोनों सेम पर्सन है। मतलब रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन हम यूज करते हैं, कब यूज करते हैं? जब एक सेंटेंस में सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों सेम होते हैं। नेक्स्ट, एम्फेटिक और इंटेंसिव प्रोनाउन। इसके नाम से हमको पता चलता है एम्फेटिक और इंटेंसिव का मतलब होता है किसी चीज को, अ, एम्फासाइज करके बोलना, उसको जो, अ, उसको मतलब, अ, more importance, giving more importance. Okay, इसमें भी अभी देखिए यहाँ रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन और एम्फेटिक Pronouns में कोई डिफरेंस नहीं है, है ना, दोनों सेम है, same num-, uh, number of pronouns, same number of words. Okay, लेकिन यहाँ डिफरेंसेस क्या है? There are differences in their use, है ना, इनके यूज में, इनके, इस्तेमाल में डिफरेंसेस आते हैं। जैसे इंटेंसिव और emphatic pronoun look the same as reflexive pronoun, लेकिन उनका डिफरेंस क्या है? The difference is that these are used to emphasize the meaning. उनको आप कोई एक मीनिंग को एम्फसाइज करने के एम्फसाइज करने के लिए, उनको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। और इसमें एक चीज़ आपको पता कैसे चलेगा, अगर हमने उस प्रोनाउन को वहाँ से हटा दिया तो क्या होता है, वो जो सेंटेंस है उसका मीनिंग का कोई डिफरेंसेस नहीं होता है, मीनिंग सेम ही रहेंगे, लेकिन सिर्फ उसका जो एम्फसाइज है, उसका जो हमने कोई चीज़ जोर दे के समझाना चाह रहे हैं वो थोड़ा कम हो जाएंगे, लेकिन the meaning will be same. For example यहाँ देखिए, एम्फेटिक प्रोनाउन का इस्तेमाल है। देखिए, I did the homework myself, मैं मेरा होमवर्क अपने से ही किया है। मतलब इसका मतलब क्या है, मैंने अपना होमवर्क किया है, है ना, अपने से ही किया है। इसको थोड़ा जोर दे के समझाने के लिए मैंने my self use किया। लेकिन अगर मैं ये बोलता, अगर मैं यहाँ से my self हटा देता हूँ, है ना, अगर मैं बोलता हूँ I did the homework, मैंने मेरा होमवर्क किया, मैंने होमवर्क किया, तो मीनिंग में मैं जो समझाना चाह रहा हूँ वो तो मेरे सामने वाले को समझ में आ जाएगा। हाँ, my self हटाने से थोड़ा एम्फेसिस कम हो जाएंगे। लेकिन आप रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के जगह पे देखिए, in case of reflexive, reflexive pronoun में क्या होता है, आई कंसोल्ड my self, ये एक सेंटेंस है, मैंने अपने आपको सांत्वना दिया है। लेकिन इसमें अगर मैं my self हटा देता हूँ, I consoled, this sentence has got incomplete meaning, है ना, इसमें जो मीनिंग है कंप्लीट नहीं हुआ है। तो the difference between emphatic and reflexive pronoun में यही है। पहला, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन में क्या होता है, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट सेम पर्सन होता है, एंड अगर हमने जो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन है सेंटेंस से हटा देते हैं तो सेंटेंस का मीनिंग गड़बड़ा जाता है। लेकिन इंटेंसिव बाय एम्फेटिक प्रोनाउन में क्या होता है, अगर हम उस प्रोनाउन को सेंटेंस से हटा देते हैं उसका मीनिंग का कोई डिफरेंसेस नहीं होता है, सिर्फ the degree of emphasis is becomes less, जो हम जितना एम्फेसिस देना चाहते हैं वो थोड़ा कम हो जाएंगे, लेकिन मीनिंग सेम रहेंगे। नेक्स्ट, इनडेफिनाइट Pronouns. इनडेफिनाइट, इससे आपको पता चलता है यहाँ कोई डेफिनाइट स्पेसिफिक आदमी को नहीं समझाता है, ये सिर्फ अनस्पेसिफाइड पर्सन या लोग चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। For example one, other, one बोलने से कौन है, कोई भी हो सकता है, है ना। जैसे for example one should keep one's word, कोई एक आदमी को अपना वॉच रखना चाहिए। वो जो कोई आदमी है, कौन है, वो स्पेसिफाइड नहीं है, है ना। It may mean a person, it may mean everybody, okay. तो अनस्पेसिफाइड है। तो ऐसे जो Pronouns है, हम ऐसे जो वर्ड्स जो हम Nouns के जगह पे इस्तेमाल करते हैं उनको बोलते हैं इनडिफिनाइट Pronouns, जिसका कोई डिफिनाइट इंडिकेशन नहीं है। नेक्स्ट है रेसिप्रोकल प्रोनाउन। रेसिप्रोकल प्रोनाउन मतलब एक दूसरे को जो समझाने वाला Pronouns है उसको रेसिप्रोकल Pronouns बोलते हैं। और इंग्लिश में दो ही रेसिप्रोकल Pronouns है, first is each other, then one another. They refer to two or more people or both, okay, who are both the subject of the sentence. For example, they like each other, they complement one another, है ना। दो आदमी है, इस ज्यादा आदमी है, उनको ही ये समझाते हैं, उनके बीच का जो संबंध समझाने के लिए हमने जो Pronouns यूज करते हैं उसको बोलते हैं reciprocal pronoun. The last not the least, distributive pronoun. Distributive pronouns क्या है? Distributive pronouns refer to each people, animal और object of a group, not a group collectively. लेकिन यहाँ क्या है, कोई एक ग्रुप है, ग्रुप के हर एक को समझाएँगे लेकिन होल ग्रुप को नहीं समझाते, जैसे either, each, neither, any, none. Okay, for example, neither of the boys was present, है ना। नाइदर यूजुअली हम दोनों के, दो के लिए यूज करते हैं, मतलब दोनों में से कोई भी लड़का प्रेजेंट नहीं था। नॉन इज पनिश्ड, किसी को भी सजा नहीं दिया गया है। आशा करता हूँ आप लोगों को Kinds of Pronouns समझ में आया होगा। समझ में आया तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और मिलते हैं आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you, thank you very much.